Suresh Menon, आपने इन्हें कई फिल्मों में देखा होगा। ये फिल्मों में गे इंसान के रोल में नजर आए, विलेन के हेंचमैन के रूप में दिखे। कॉमेडी भी इन्होंने खूब की और केवल कॉमेडी ही नहीं, कुछ फिल्मों में तो इन्होंने धीर गंभीर रोल भी शानदार अंदाज में निभाए और जता दिया कि ये महज एक मसखरे नहीं बल्कि एक धांसू एक्टर हैं। रियलिटी शोज हों या फिर टीवी शोज, इन्होंने हर जगह अपने टैलेंट से लोगों का मनोरंजन किया। Kissa TV आज लेकर आया है अभिनेता Suresh Menon की कहानी। Suresh Menon फिल्मों में कैसे आए और इनका फिल्मी सफर कैसा रहा, ये सब बातें आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। Suresh Menon का जन्म हुआ था 10 जनवरी 1956 को केरल के पलक्कड़ जिले में। इनके माता-पिता दोनों ही एलआईसी में नौकरी करते थे। सुरेश के जन्म के कुछ ही महीनों बाद इनके माता-पिता का ट्रांसफर मुंबई हो गया। यही वजह है कि इनके बचपन का काफी सारा वक्त मुंबई में गुजरा। मुंबई में ये एक छोटे से घर में रहते थे। इनका पूरा परिवार एक कमरे में रहा करता था। सुरेश और उनके दोनों छोटे भाइयों की पढ़ाई मुंबई से ही हुई। बचपन में सुरेश को क्रिकेट से बेहद लगाव था, इसीलिए वो बचपन में क्रिकेटर बनने का ख्वाब देखते थे। उनका ये ख्वाब उनके साथ कॉलेज के दिनों तक रहा। हालांकि बचपन में ही इनकी दिलचस्पी Acting की तरफ भी होने लगी थी। दरअसल इनकी सोसाइटी में गणेशोत्सव का पंडाल लगा करता था और गणेशोत्सव में ये भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया करते थे। गणेशोत्सव में ही पंडाल भी लगता था जिस पर बच्चे नाटक किया करते थे। एक दफा इन्होंने और इनके भाई ने भी गणेशोत्सव में होने वाले नाटक में हिस्सा लिया। इन्हें सन्यासी का किरदार निभाने के लिए मिला, लेकिन उस सन्यासी को कछुए की विग पहननी थी और सुरेश बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि ये कछुए की विग पहने। सुरेश उदास मन से कछुए की वो विग पहनकर पंडाल पर चढ़े। उन्हें लग रहा था कि लोग इन्हें इस रूप में देखकर जरा भी खुश नहीं होंगे, मगर हुआ एकदम उलट। जैसे ही सुरेश पंडाल पर चढ़े, लोग इन्हें देखकर जोर जोर से हंसने लगे। लोगों को हंसते देख सुरेश की जान में जान आई। वो रोल निभाने में इन्हें भी खूब मजा आने लगा। उसके बाद तो सुरेश हर साल गणेशोत्सव का बेसब्री से इंतजार करते थे। सुरेश कॉमर्स ग्रेजुएट हैं।
इनके पिता चाहते थे कि ये पढ़ लिखकर चार्टर्ड अकाउंटेंट बने। पिता के सपने को पूरा करने के लिए सुरेश भी Acting का चस्का छोड़कर चार्टर्ड अकाउंटेंट की पढ़ाई में जुट गए। लेकिन चार्टर्ड अकाउंटेंट की कठिन पढ़ाई के सामने एक दिन आखिरकार इन्होंने हार मान ली। इन्हें एहसास हो गया कि इनके नसीब में चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना है ही नहीं। इनके कई दोस्त चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने में कामयाब रहे और अच्छी जगह नौकरी करने लगे, लेकिन सुरेश ऐसा करने में पूरी तरह से विफल रहे। अपनी विफलता से सुरेश काफी दुखी थे। सुरेश के जेहन में दूर दूर तक ये ख्याल नहीं था कि ये प्रोफेशनल एक्टर भी बन सकते हैं। परिवार को सपोर्ट करने के लिए सुरेश को पैसों की जरूरत थी, सो उन्होंने नौकरी तलाशना शुरू कर दिया। कुछ दिनों की मेहनत के बाद सुरेश को Crompton Greaves में sales डिपार्टमेंट में नौकरी मिल गई। यहाँ कुछ समय तक नौकरी करने के बाद सुरेश ने 20th Century Finance में नौकरी की। यही वो जगह थी जहाँ सुरेश को पहली दफा ख्याल आया कि उन्हें एक्टर बनने की कोशिश करनी चाहिए। दरअसल इनका हंसमुख स्वभाव इनके साथी कर्मचारियों को बड़ा पसंद था। एक दिन इनके एक साथी ने ही इनसे कहा कि तुम हंसते हंसाते बहुत खूब हो, तुम्हें तो एक्टर बनना चाहिए। उस वक्त तो सुरेश ने हंसकर वो बात टाल दी, लेकिन बाद में इन्होंने इस बारे में खूब सोचा। इसी दौरान सुरेश को Times of India के sales डिपार्टमेंट में नौकरी करने का मौका भी मिला। मीडिया इंडस्ट्री से जुड़ने के बाद सुरेश क्रिएटिव फील्ड को बेहद करीब से निहारने लगे और इसी के साथ एक्टर बनने की इनकी ख्वाहिश भी और ज्यादा बढ़ने लगी। एक दिन सुरेश को किसी ने बताया कि इन्हें आरके स्टूडियो के मेजर अशोक कौल से मिलना चाहिए, क्योंकि वो इन दिनों परमवीर चक्र नाम की पूरी सीरीज दूरदर्शन के लिए बना रहे हैं और उन्हें एक्टर्स की भी तलाश है। सुरेश मेजर अशोक कौल से मिलने आरके स्टूडियो पहुंच गए। मेजर अशोक कौल ने इनसे बड़े सलीके से बात की और बड़ी विनम्रता से इनसे कहा कि फिलहाल वो ऐसे एक्टर्स की तलाश में हैं जो फौजी बन सकें, इसलिए इन्हें वो काम नहीं दे पाएंगे। मेजर अशोक कौल के व्यवहार से ये बेहद खुश थे। आरके स्टूडियो से जब ये बाहर जा ही रहे थे तो इन्होंने अपने जीवन में पहली दफा महान ऋषि कपूर साहब को देखा। इस वक्त तक इनके माता-पिता नहीं जानते थे कि उनका बेटा एक्टर बनने के लिए हाथ पैर मारना शुरू कर चुका है। फिर जब इन्होंने अपने पेरेंट्स को बताया कि ये एक्टर बनना चाहते हैं तो इनके पेरेंट्स काफी सरप्राइज और परेशान हुए। उन्हें लगा कि कहीं ऐसा ना हो कि बेटा एक्टर बनने की कोशिश में उस नौकरी से भी जाए जो फिलहाल उसके पास है। इनके पिता ने कहा कि ये एक बेहद चैलेंजिंग फील्ड है और फिल्मों में हीरो बनना कोई बच्चों का खेल नहीं है। इन्होंने अपने पिता से कहा कि ये बस एक्टर बनना चाहते हैं, हीरो बनने का ख्वाब ये नहीं देखते, ये बस Acting करना चाहते हैं, फिर चाहे इन्हें अपनी मदर टंग Malayalam में बनने वाली फिल्मों में ही काम क्यों ना मिले। बेटे के पैशन को देखते हुए माँ-बाप ने भी ना चाहते हुए अपनी स्वीकृति दे ही दी। इसके बाद तो सुरेश ने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया और फिल्मों में काम हासिल करने के लिए संघर्ष करना शुरू कर दिया।
सुरेश जब काम मांगने के लिए डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स के ऑफिस जा रहे थे तो लोग इनके साउथ इंडियन एक्सेंट की वजह से इन्हें रिजेक्ट करने लगे। कई लोग तो इनसे साफ भी कह देते थे कि तुम्हारी बोली में साउथ इंडिया का टच आ रहा है, इसीलिए तुम्हें काम नहीं दिया जा सकता। ऐसे लोगों को ये जवाब देते थे कि नाना पाटेकर की बोली में मराठी एक्सेंट दिखता है, अमिताभ बच्चन की बोली में यूपी का टच नजर आता है, वहीं धर्मेंद्र की बोलचाल में पंजाबी टच महसूस होता है, तो मेरी बोली में साउथ इंडियन टच आने से क्या फर्क पड़ता है। बहरहाल सुरेश का संघर्ष जारी था और तकरीबन एक साल संघर्ष करने के बाद सुरेश को पहली दफा यूटीवी के एक शो में काम करने का मौका मिला। इस शो का नाम था मैं भी डिटेक्टिव और सुरेश इस शो के पहले एपिसोड में नजर आए थे। ये वो वक्त था जब भारत में प्राइवेट टीवी चैनल्स का दौर शुरू हो रहा था और टीवी इंडस्ट्री अपने बूम पर थी। इसके बाद सुरेश नजर आए साजिद खान के साथ एक कॉमेडी शो में। साजिद खान के साथ Suresh Menon की जोड़ी खूब जमी और पहले शो के बाद और भी कुछ शोज में इन दोनों ने दर्शकों को जमकर हंसाया। कुछ टीवी चैनल्स पर इन्होंने एंकरिंग भी की। The great Indian comedy show और द कपिल शर्मा शोज में भी इन्होंने दर्शकों को खूब हंसाया। वहीं पिल्लई पांडे और इक्के पे इक्का जैसे शोज में इनकी एक्टिंग दर्शकों को बड़ी पसंद आई। टीवी शोज के अलावा सुरेश ने रेडियो पर भी खूब काम किया। रेडियो पर भी इनके काम को काफी पसंद किया गया। वहीं कई टीवी विज्ञापनों में भी इन्हें काम करने का मौका मिला और इस तरह कुछ ही सालों में देखते ही देखते Suresh Menon एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में सेट हो गए और बढ़िया पैसे भी कमाने लगे। Suresh Menon के फिल्मी करियर की बात करें तो इनकी पहली फिल्म थी कभी ना कभी, जिसमें ये जैकी श्रॉफ के साथ दिखे। हालांकि इनकी पहली रिलीज फिल्म थी साल उन्नीस सौ संतानवे में आई फिल्म दिल तो पागल है। उस फिल्म में ये शाहरुख खान के दोस्त बने थे। शूटिंग में हुई देरी के चलते इनकी पहली फिल्म कभी ना कभी उन्नीस सौ अंठानवे में रिलीज हुई थी। साल उन्नीस सौ अंठानवे में ही ये डोली सजा के रखना नाम की फिल्म में भी दिखे। फिर 2001 में ये एक बार फिर से शाहरुख खान के साथ फिल्म अशोका में नजर आए। इस तरह Suresh Menon ने अपने फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक फिल्मों में काम किया और हर बड़े स्टार के साथ स्क्रीन शेयर की, फिर चाहे वो शाहरुख खान हो या फिर जैकी श्रॉफ, सलमान खान हो या फिर अनिल कपूर, अक्षय कुमार हो या फिर संजय दत्त। बात अगर सुरेश के यादगार फिल्मी किरदारों की करें तो Bheja Fry 2 में M T Shekharan का इनका किरदार बेहद पसंद किया गया। Krazzy 4 में Guddu के रोल में भी इन्होंने लोगों को खूब हंसाया। बधाई हो बधाई में लक्की अय्यर के रोल में भी ये खूब जमे। वहीं चलते चलते में मुन्ना दुकानदार के रोल में भी इन्होंने बढ़िया काम किया। दीवाने हुए पागल में सनी के किरदार को भी इन्होंने ढंग से जिया। फिर हेरा फेरी में पीटर के रोल में तो इन्होंने कमाल ही कर दिया।
हाउसफुल, पार्टनर, मस्ती और रावण जैसी फिल्मों में इन्होंने कैमियो किए और उनमें भी इन्होंने खूब वाहवाही लूटी। दीपा मेहता की अंग्रेजी फिल्म मिडनाइट चिल्ड्रन में ये फील्ड मार्शल बने थे। Suresh Menon ने लोगों को उस वक्त चौंका दिया जब 2015 में आई फिल्म धनक में ये एक बेहद सीरियस रोल में दिखे। हर कोई हैरान था कि फिल्मों में कॉमेडी करने वाले Suresh Menon ने कैसे इतने शानदार तरीके से ये रोल निभाया। दो साल बाद यानी 2017 में Suresh Menon काबिल में एक बार फिर से एक सीरियस रोल में नजर आए। Malayalam Film Bhramaram में ये सुपरस्टार Mohanlal के साथ उन्नी कृष्णन के किरदार में नजर आए। इस रोल के लिए Suresh Menon को बेस्ट supporting actor अवार्ड के लिए नॉमिनेट किया गया था। इस तरह Suresh Menon ने साबित कर दिया कि वो केवल फिल्मों में मस्खरापन ही नहीं बल्कि और भी कई तरह के काम कर सकते हैं। अपने फिल्मी करियर में Suresh Menon ने अब तक लगभग 40 फिल्मों में काम किया है। आज Suresh Menon किसी पहचान के मोहताज नहीं हैं। Suresh Menon की निजी जिंदगी के बारे में कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है, तो इस बारे में तो हम अपने दर्शकों को कुछ नहीं बता पाएंगे, लेकिन ये जरूर बताएंगे कि Suresh Menon ने वन नेटवर्क एंटरटेनमेंट नाम से अपनी खुद की एक एंटरटेनमेंट कंपनी शुरू की है। इस कंपनी में वो शॉर्ट फिल्में बनाते हैं और उन्हें यूट्यूब पर अपलोड करते हैं। इस नई पारी के लिए Suresh Menon को Kissa TV की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथ ही हम उम्मीद करेंगे कि Suresh Menon आगे भी अपने टैलेंट से अपने चाहने वालों का मनोरंजन करते रहें। जय हिंद।